आज मैं आपको बोनलेस्टिकन बनाने का तरीका बताती हूं के लिए मैं ले रहीं चार्पून बोनलेस्टिकन, एक बरे साइस का प्यास, लसन अदरकी पेस्ट, टमाटर, हरी मिरच, हरा दनिया, कटा हुआ अदरक 1 टी स्पून लाल मिरच, 1 टी स्पून नम्मक, 1 टी स्पून हल्दी, 1 टी स्पून सुका धेनिया, 1 टी स्पून करश मिरच, और गरम मसाले में 2 बरी अलाची, काली मिरच, धालचिनी, लोंग, 3 चोटी अलाचिये rest और 6 टेबर स्पून दही के सबसे पहले एक पतीली लें और उसमें ओल जालें जैसे ही थोड़ा सा ओल गरम होता है तो उसमें प्यास डाल दो आप देखें जब प्यास जरा सा नरब होता है तो उसमें आप लसन अधरकी पेस्ट डाल लसर अद्रक की पेस्ट डालने के बाद इसको थोरा सा बून दे फिर इसमें बोनले स्टिकन डाल दे देंगे च्कन डालने के बाद इसको थोरा सा पकने दे़ेंगे जब देखें गे के चिक्कन की रंगर थोरी बदल गई है हम सबसे पहले टोमाटो डालेंगे और टोमाटों को चिकन के साथ 5 मिनट पकने देगे अब देखें के टमाटर विल्कुल गल गया है अब हम इसमें मसाले डालेंगे सबसे पहले हम इसमें नमक डालेंगे जो के 1 टी स्पून मिरच 1 टी स्पून अब हम फल्दी डालेंगे जो के 1 टी स्पून है और इसके बाद हम करश मिरच डालेंगे जो के वो भी 1 टी स्पून करश मिरचों के बाद अब हम सुका दन्या पीसा हुआ डालेंगे जो के 1 टी स्पून है गरम मसाला डालेंगे जिसमें दो बड़ी अलाची गाली में रच, दाची, लोंग, दो छोटी अलाची अलाची तर मसाला डालने के बाद चिकन को पांच मिने पकने दो और इसको अच्छी तरा भूंगे के बाद इसमें हम हरी मिर्चें डालेंगे और साथ ही छेट टेवल स्पून दहीं के लिए डाल देंगे हरी मिर्चें और दहीं डाल देंगे के बाद आपने इन दोनों को अकठा अच्छी तरा भूंग लेना है अच्छी बूलने के बाद इसमें हरा दन्या डाली और साथ ही कटा हुआ अद्रफी डाल दो अब चिकन तियार है इस पोड़िश में डाली और सर्फ करेंगे झाल प्रफ करेंगे